मैं ना अव्वल नंबर नहीं, कहीं भी नहीं। और लोगों ने समझाना शुरू किया, देखो, a jack of all trades is a master of none. तुम ना कभी कामयाब नहीं होगी, इसलिए फोकस के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो, एक चीज पे काम करो। पर जब आपको नहीं पता होता ना, तो जिंदगी अपने मनचले तरीकों से जीने और जिंदा रहने का फर्क समझा जाती है। और ऊपर ऑपरेशन टेबल के नीचे लेटी मैं बस उस एक पल का इंतजार कर रही थी जो कह दे कि ना एक दिन और है तुम्हारे पास, एक दिन और। She lived, she dreamt, she dared. किसी को गिराया ना खुद को उठाया, कटा जिंदगी का सफर धीरे धीरे। जहां तुम हो पहुंचे छलांगे लगाकर, वहां हम भी पहुंचे, मगर धीरे धीरे। ये कहानी उस छलांग के बारे में नहीं जो मैंने लगाई, पर उस सफर के बारे में है जो पता नहीं कहाँ से शुरू हुई, किन रस्तों से चलकर कहाँ तक पहुंची। नमस्कार, मेरा नाम है kena और मैं हूँ एक storyteller. नहीं, मैं पोएट हूँ, मैं एक writer हूँ और मैं कहानियाँ लिखती हूँ। मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में, महारत्ना कंपनी में डेप्यूटी जनरल मैनेजर के पद पे हूँ। नहीं नहीं नहीं, मैं theatre एक्टर हूँ। मैंने बहुत सारे theatre प्लेस किए हैं। मैं डांस भी करती हूँ। बेसिकली मैं सब करती हूँ, पर इसमें कैविएट है, मैं ना अव्वल नंबर नहीं, कहीं भी नहीं। जब मैं स्कूल थी, despite that I was a good student, I never came first in class. आज भी मेरी कविताएं वायरल नहीं होती, मेरी कोई भी कहानी बारिंग वन मिलियंस में नहीं गई। मैं अपनी कंपनी की बेस्ट एम्प्लॉय नहीं, इस देश में सबसे बड़ी एचआर प्रोफेशनल नहीं, मैं बेस्ट theatre एक्टर नहीं और मेरी किताबें बेस्ट सेलिंग नॉवेल्स नहीं, पर मैं हूं, और बस हूं नहीं, मैं बहुत खुश हूं। जिंदगी का सबसे मुश्किल काम मैंने सीख लिया है, खुश रहना, सुकून से रहना, ठहराव से रहना। इसलिए मैं हर वो जगह जाती हूँ, हर वो चीज़ करती हूँ जो मुझे खुशी देता है और अंदर से आवाज़ आती है कि ना ये ट्राई करो ना, नया है, बड़ा मजा आएगा। नई राह चुनो, नए सपने बुनो, नए एक्सपेरिमेंट्स करो, नए एक्सपीरियंसेस लो, क्योंकि ये जिंदगी बहुत खूबसूरत है। जी, ये मेरी कहानी है। Things won are done, but joy's soul lies in the doing, Shakespeare ने कहा था। जब मैं छोटी थी ना, तो मुझे हर चीज करनी थी, डांस करना था, तो परंपरागत तरीके से कथक का प्रशिक्षण लिया और फिर कमरे में आईने के सामने डांस करने से लेकर सड़क पे बारातियों के साथ डांस करने में बड़ा मजा आया। मुझे गाना सीखना था, भारतीय शास्त्रीय संगीत में प्रभाकर किया और बाथरूम सिंगर से कैरियोके में आई स्लेड इट। उसके बाद चाहे पेंटिंग कॉम्पिटिशन्स हो, स्कूल में डिबेट्स हो, एक्सटेम्परी हो, पब्लिक स्पीकिंग हो, टोस्ट मास्टर्स हो, theatre में एक्टिंग हो, एंकरिंग हो, लिटरेचर फेस्टिवल्स में मॉडरेशन हो, मुझे सब करना था। और लोगों ने समझाना शुरू किया, देखो, a jack of all trades is a master of none. तुम ना कभी कामयाब नहीं होगी, इसलिए फोकस के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो, एक चीज पे काम करो। पर kena तो रिबेलियस थी, वो कहाँ किसी की सुनने वाली थी। हाले दिल ये हुआ कि जब हम दसवीं कक्षा में पहुंचे तो दिल भी हर सब्जेक्ट को दे बैठे। हिस्ट्री भी उतना ही पसंद जितना ज्योग्राफी, मैथ्स भी उतना ही पसंद जितना साइंस, कंप्यूटर भी उतना ही पसंद जितना इंग्लिश, और क्लासिक लिटरेचर भी उतना ही पसंद जितना हिंदी साहित्य। पर हमारा ये जो रोट एजुकेशन सिस्टम है ना, ये चॉइसेस बड़े कॉम्प्लिकेट कर देता है और लोगों की रोट सोच इन चॉइसेस को और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देती है। But if you are a good student and if you have scored well in class tenth, तो आपके पास चॉइस ही नहीं रहती, क्योंकि अच्छे स्टूडेंट्स तो सिर्फ साइंस लेते हैं ना, doctors, engineers, so so types commerce में जाते हैं और ढीले ढाले आर्ट्स लेते हैं, ह्यूमैनिटीज लेते हैं। जाने किसने ये लॉजिक्स बनाए, और जब बनाए तो ये सोचा ही नहीं कि मछलियां उड़ती नहीं हैं, पंछी तैरते नहीं हैं। और मुझे तो बतख बनना था, उड़ना भी था, तैरना भी था। तो क्लास टेंथ में, and because I scored good in class tenth, eleventh और ट्वेल्थ मेरे लाइफ के सबसे मिजरेबल एकेडमिक ईयर्स बने। Yes, I was okay in studies, पर मुझे पढ़ना था, मैथ्स और साइंस नहीं, अतरंगी किताबें जैसे बिल्लू, पिंकी, चाचा चौधरी, मधु मुस्कान, चंपक, नंदन, लोटपोट, बालहंस से लेकर के Leo Tolstoy, Sylvia Plath, Munshi Premchand, Subhadra Kumari Chauhan, यहाँ तक कि जिस चुरमुरे में चुरमुरा खाया ना, वो अखबार का पन्ना भी फेंकने से पहले मुझे पढ़ना था। That's how I was. By the time I passed out class twelfth, I realized maths और science, no, that's not where I belong. तो नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन अच्छे बच्चों के लिए क्या होता है? Commerce. And soon I realized वहां भी मेरे लिए कोई जगह नहीं है। I did fairly well, but then switched my path again. अंदर से आवाज आई कि ना कहाँ जाओगे, कहाँ, कौन सा रास्ता है तुम्हारा, कितनी नई चीजें ट्राई करोगे। और फिर शायद किसी ने सुन लिया। I got in touch with masters in psychology and human resource development and management. पहली बार एक ऐसा सब्जेक्ट मिला जिसमें जान थी, human behaviour, feelings, emotions, and it worked for me. I cracked UGC NET, cracked three prestigious national examinations at the same time, same year, और एक ऐसे संस्था को ज्वाइन किया जो महारत्ना कंपनी है और जिसमें देश की एक परसेंट से भी गर्ल्स का सिलेक्शन होता है।
Now the story begins here. मेरे पास सब कुछ था। सोसाइटी के टर्म्स में देखें तो एक अच्छी डिसेंट नौकरी, a man who I had fallen in love with when I was 15 was my husband now. तो घर और गृहस्थी, डिसेंट पैसे, लग्जूरियस lifestyle, ऑल गुड। मगर कुछ तो मिसिंग था, टेरेबली मिसिंग। क्या? वो जर्नल्स जो पीछे पड़े हुए हैं, डायरी के पन्ने, कलम, दवात, लाइट, कैमरा, स्टेज, ऑडियंस। अभी भी किताबें भरी जा रही थी, डायरीज लिखी जा रही थी, पर क्यों, किस लिए, ये पता ही नहीं। और लोगों की बात याद आई, फोकस रहो, एक जगह काम करो, यही तुम्हें आज, यही तुम्हें आगे ले जाएगा। Jack of all trades, master of none, remember. और देखते ही देखते मैं ना जिंदगी के रिगमरोल में फंसती चली गई। सुबह होती गई, शाम होती गई, जिंदगी यूँ ही तमाम होती गई। और जैसा पाश कहते हैं ना, मैं जिंदगी के उस खतरनाक मोड़ पे पहुँच गई जहाँ सपने मर जाते हैं। सबसे खतरनाक होता है मुर्दा शांति से भर जाना, तड़प का ना होना, सब कुछ सहन कर जाना, घर से निकलना काम पर, काम से लौट कर घर आना। सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना। और मुझे इस खतरनाक मोड़ से निकलना था। कैसे पता नहीं, पर जब आपको नहीं पता होता ना, तो जिंदगी अपने मनचले तरीकों से जीने और जिंदा रहने का फर्क समझा जाती है। 2012-13, I went through life threatening surgeries. जिंदगी और मौत के बीच में जब मैं झूल रही थी, चीथड़े उड़ रहे थे, खून बह रहा था, दर्द हो रहा था, और ऊपर ऑपरेशन टेबल के नीचे लेटी मैं बस उस एक पल का इंतजार कर रही थी जो कह दे कि ना एक दिन और है तुम्हारे पास, एक दिन और। तो शुक्राना मानूँगी और उस जिंदगी के उस सांस की कीमत को समझूँगी, अपने तरीके से जीऊँगी। यूनिवर्स ने मौका दिया। And I still remember the day, मेरे शरीर पे पट्टियाँ बंधी हुई थी और मैं ड्रैग करके अपने आप को उस दर्द में भी अपने ड्रॉर तक ले गई, वहाँ से मैन्यूस्क्रिप्ट्स निकाले, पहली बार एक ब्लॉग क्रिएट किया, पर्सनल ब्लॉग, ये सोचे बिना कि लोग क्या कहेंगे, कौन पढ़ेगा, लोग हंसेंगे। ये वो मोमेंट था जो मेरा था और लोगों ने पढ़ा। धीरे धीरे उस मुकाम के बाद, उस दर्द के बाद भी एक अजीब सा खूबसूरत नरम मुलायम सा सुकून भरा एहसास हुआ जिसे मैं कभी पीछे नहीं आ पाई। अभी भी वही हूँ। अब हर काम करती हूँ। मेरी मैगजीन्स में आर्टिकल्स निकलती हैं, Times of India, Hindustan Times, I won couple of competitions, I wrote for the Huffington Post International. देश और विदेश से मेरे पास ईमेल्स आने लगे। डिजिटल storytelling और पोइट्री प्लेटफॉर्म्स ने मुझे कॉन्टैक्ट किया and I worked with them. I loved working with them. I did community storytelling. अभी भी ना कविताएँ करती हूँ, कहानियाँ करती हूँ, theatre करती हूँ, ये भी करती हूँ, वो भी करती हूँ, हर छोटी बड़ी चीज़ करती हूँ जो मुझे सुकून देती है।
और ज़िंदगी की रोज़ाना की प्यारी प्यारी चीज़ों में खुशी ढूंढती हूँ, जैसे बारिश में झूम कर नहाना, मुसाफिरों को रोक करके उनसे गाने सुनना, किसी को भी बैठा कर उससे कहानियाँ सुनना या सुनाना, कभी-कभी अपने लव्ड वंस को बैठाकर उनका हाथ पकड़कर कुछ ना बोलना और बस उनके रहने का, उनके होने का एहसास समझना, सीखना, जी खोल के रोना, हाँ, खिलखिलाकर हंसना और बेपनाह, बेइम्तहा, बिना दायरों की मोहब्बत करना। जिंदगी ना बहुत खूबसूरत है अगर आपने वो चश्मा पहना है तो। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि तुम इतना कुछ ऐसे कैसे कर लेती हो एक साथ। बहुत सिंपल है, कुछ पाने के लिए ना कुछ खोना पड़ता है। मैंने खोया है, मैंने दोस्त खोए हैं, मैंने रिश्तेदार खोए हैं, मैंने हॉलीडेज खोई हैं। 24 घंटे में 48 घंटे का काम करती हूँ, बहुत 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 मेहनत करती हूँ, ब्रेक्स नहीं लेती, हॉलीडेज पे नहीं जाती। जब दोस्त की बर्थडे पार्टीज होती हैं या रिश्तेदारों के यहाँ शादियाँ होती हैं तो मैं चुपचाप किसी कोने में बैठकर पढ़ती हूँ। कभी-कभी मेरा परिवार भी सफ़र करता है, हाँ मैं जानती हूँ, पर वो लोग ही कैसे जो आपके सपनों के भागीदार ना हों। और मेरा परिवार मेरे सपनों के साथ-साथ मेरे पास में खड़ा है। और किसने कहा है कि सबको प्लीज करना है? खुद को और चंद खूबसूरत लोगों को, बस। अब क्या है ना, incidentally I have one life. औरों का नहीं पता, पर मेरे पास ये एक ही जिंदगी है जिसमें कई साल निकल चुके हैं। So one day at a time, one moment at a time. मुझे ना सफ़र का डिलाइट चाहिए, वो तमगा नहीं जो शायद मेरे साथ मिट्टी में मिल जाएगा। मुझे ना ये नहीं चाहिए कि लोग बोले मेरे बारे में वो ना इंडियाज बेस्ट storyteller थी, ये वायरल पोएट थी, बेस्ट एचआर प्रोफेशनल थी। नहीं, मैं चाहती हूँ कि मेरे एपिटाफ पे लिखा हो, she lived, she dreamt, she dared. तो बात बहुत छोटी सी है दोस्तों, वो करो जो तुम्हें अच्छा लगे। सीधे रास्ते पे चलना है, एक जगह फोकस करना है, करो। मतवाली चीजें करनी है, अतरंगी चीजें करनी है, करो। वो करो जो तुम्हें सुकून दे, ठहराव दे, खुशी दे। क्योंकि जिंदगी जीने और जिंदा रहने में बहुत फर्क पड़ता है। और हाँ, जिसने भी तुम्हें ये समझाया a jack of all trades is a master of none, उसे बोलना कि अगली बार तुम्हें पूरी कहानी सुनाए जो ये है, a jack of all trades is a master of none, but oftentimes better than a master of one. So write your own story, create your own world. शुक्रिया। ये थी हमारी कहानी। अगर आपको पसंद आई तो इसे ढेर सारा प्यार दें, लाइक करें, शेयर करें और प्लीज इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें।